आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साश्रिखाम है रोत्रा आप देख रहे हैं प्राइम पब्लिक और सरकार जिसमें हमारे समवदाता जिले जिले छेतर छेतर और विधान सभाओं में जाके बात कर रहे हैं जनता से और जान रहे हैं उनका मूड क्या है आने वाले चिनाओं में किसकी सरकार बनाना चाहती है जनता किन चीजों से खुश है और किन चीजों से ना खुश है जनता सभी चीजों के बारे में बात कर रहे हैं हमारे समवदाता तो आज किन मुद्दों पे बात हुई और किसकी सरकार बनाना चाहती है जनता देखिए 2022 बिधान सबाचुनाब का बिगुल अबब बच चुका है और हम इसी की परताल करने जनता की राय लेने यहां जनता के बीच आ चुकी है और हम ऐसी एरिया में आये हैं ऐसी जगे आये हैं जहां ये लोग रोज कमाते हैं और रोज खाते हैं और हम ऐसी ही लोगों से हम बात कर लेते हैं कि 2022 में जनता जो मुख्यमंत्री का ताज है वो किसको पहनाने जा रही है किसको देने जा रही है मुक्मंत्री के ताज की चावी पीज़ना देखेंगे ना आगे कौन सी योजना है कैसी कैसी योजना लिका लेंगे उसी साथ सम देखेंगे तो निकाली जा चुकी है जैसे आबास योजना भी निकाली जा चुकी है जो आपको फिर भी आपको लाव नियुक्त जी जी तो अब जैसा भी योगों बताएंगा हमारे बड़े भाई यह बताएंगे आए जाए मेरा नाम हमी है आप 2022 में किसको मुख्यमंतरी का ताज बनाना चाहिए उसको योगी को बनाने मोड़ी को बनाने चाहते हैं सब्सक्राइब का जो आपको के जो योजन आए थी योगी जी की जो भी ज़ू आथी उत्तर प्रदेश के अंदर आपको क्या कुछ योजना का मिल चुपां कि मकान के पॉचिशन का मिल गया ड़ी लाक रुप्या और बन माने के लिए दिया उन लोगों ने राशन कार्ट रासन भी दे रहे हैं और वर मजूरी कार्ट भी बनाया और सारी ठीज्ञें तेरें हमारे साथ और भी लोग मौजूद हैं, हम इन से भी बात करना चाहेंगे, आप देखना चाहेंगे कि इस बार मुख्यमंतरी का ताज किसको पहनाना चाहेंगे, योगी जी कोई पहना चाहते हैं, क्यूंकि योगी जी अच्छा गाम कर रहे हैं, सुसासन उनके राज में है, ज कुछ परेशानियां घरी मेजदूरों को है उनकी भी सुन्वाई करनी चाहिए योगी जी को आपकी साथ क्या परशानियां रही है जो कि अब तक नहीं हो पाई शुन्माई यह जैसे आप यह देख रहे हैं पूरा यह सब गरी मेजदूर है यह आदमी की जगह है अगर योग सब्सक्राइब करना चाहिए तो योगी जी को यह सोचना चाहिए उनके चेत्र में है यह के इनको कुछ ऐसा वो दिया जाए जैसे के यह अपना रुजगार चला से सालों हमारे साथ यहां कुछ यूवा मौजूद है हम इन से बात कर लेते और इन से जान लेते हैं कि इस ब देखो कौन बंता है जिसकी जब ज्यादा रोजान रहेगा वही बनेंगा मुख्यमंत्री नि जिस तरह आप यूबा हैं तो जो बीजेपी की सरकार है योगी जी की जो सूबे के मुख्यमंत्री है उतरपरदेश के फिलाल तो उनकी उनको नहीं मनाना चाहिए उन्होंने त है कि रोजगार के अनुसर तो देखा जाए तो हम लोगों को भी नौक winterी नीकी सरकार में दो बनेगी तो खैर तो योगी जी की सरकार भाकी देखो क्या होता है फिर भी डाउट है अगर आपको रोजगार मिला है नोकरी मिलिए फिर भी डाउट है तो भी मुस्लिम बोर्ट आपका सपा की तरफ जा रहा है लगवक सतर से असी परसेंट तो कुछ भी हो सकता है यहां पर वही है मेरे साथ एक और भाई मवजूद है मैं उनसे बात करना चाहूंगी क्या ना मेरे साथ दो हजार बाईस का जो चुनाब नजदी के किसको ताज पहनाएगी मुख मंतरी का मेरे साथ जोगी जाने चाहिए जो कान वेस्ता उसको भी सही करा रहा है और रासन रासन की समस्या जो योगी जी ने तो काफी योजनाय जैसे का बात करना चाहूंगी कि इस बार 2022 का यो अनाज है किसको पहनना चाहेंगी मैं मखलेज बाईया को पहनाना चाहेंगे ताज 2022 का योगी जी ने तो कफी योजनाय लाए जैसे के आबासी योजनाय है और गरीब मजदूरों को इलिए अनाज रासन दिया है और फिर आप योगी जी को क्यों नहीं अखलेस भहिया को ही क्यों मैडम यह सारी बातें किताबों में और पन्नों में धीक हैं बाकी जमीनी इस तरह पे कोई काम नहीं हुआए कोई किसे लाब महिना नहीं कोई नाइक रासन भी नहीं नहीं है राशन लिया नहीं है तरना चाहूंगे दाज कुमार जिसरे 2022 का जो चुनाब नजदी के किसको ताज पहनाना चाहेंगे मुख्य मंत्री का अपने अगलेस वहीया को अगलेस वहीया के साथ हम रहें गाड़ी चलाई उनके साथ तो उनको ताइम पहराएंगे योगी जी ने उत्तर प्रदेश के अंदर काफी योजना एला है योगी जी और काफी जो अगर बात करें कानून विवस्ता की तो कानून विवस्ता भी बहुत अच्छी है फिर आप एकलेस वहीया को क्यों योगी जी गो क्यों नी ऐसे मेड़ाम अला में पादा भी मिला है कि एक बाइब और मौजूद है जो कि यह कुछ बात करना चाहेंगे इनसे भी जानना चाहेंगे हम कि यह इस बार 2022 का जो मुख्यमंतरी का ताज है किसको पहना नहीं रहे हैं कि मेरा नाम मौसन है और में एक रीजिनल लेवल टूर गाइड हूं यह हमें यहां टूर काइड मिल गए यहां पर लेकिन हम इनसे बात करना चाहेंगे कि यह किस तरह की सरकार चाहते हैं इस बार कि सबसे पहले तो सरकार वूट सही है मैडम जो हमें जो हमें जो है सबसे बड़ा मुद्धा मुझे लगता है आजकल जो इस चुनां में उनस्च यह ऊपकिए इंप्लाइमेंट का क्योंकि ऑ जो हमारे जो यूवर लोग है वो बेरोज गारें परेशान है मैं जैसे टूरि सब्सक्राइब और फिर एक चीज और है कि सरकार ने कोई साहिता भी निदी साहिता के नाम पर एक लाग रुपे का लोन भी दे रही है वह आरल जी जो टूर गाइट से उनको लेकिन उसके लिए भी बहुत सारी मतलब फॉर्मालिटीस करनी पड़ेंगी तो और चीजे के कि आपको अपना क्या बोलते हैं वो आपको अपना सिविल स्कोर अच्छा होना चाहिए आपके आपका अकाउंट होना चाहिए और फिर इसकंदर जो रिटन करना पड़ेगा वो तो बात आलेगे लेकिन पहले मिले तो उसमें फॉर्मालिटीस ही इतनी कि इंसान परशान हो प्रेंट प्रेंट में सब्सक्राइब में मैं जो मैं जो एक सेल्फ एंप लोईड हूं मैं पिछले साथ साल चाहिए और और पिछले सबसे बड़ा जो कमेंट मुझे जो लगता है जो हमारे मुख्य मंदरी जो है योगी आधिते ना जो नों दिया था जब चीफ मिनिस्टर बने थे कि ताजमल जो एक स्टेन है मतलब क्या बोलते हैं इंडियन कल्चर फे तोड़ा मुझे लगता है कि ताजमल तूरिजम को प्रमूट करना चाहिए इनको और सुभिदान जैसे आज मैं ताजमल गया तो बहुत जादा परिशानी की लोग को टूरिस्ट को टूरिस्ट पे कर रहे हैं और लेकिन दिक्कत हो रही ह कि योगी जी नी तो बीटास की गंगा वादी उत्तर परदेशकंदर आप कैसे कह सकते के योगी जी की सरकार में बिकास नहीं हुआ है मैडम गंगा बार्योगी लेकिन जहां हम रहते हैं जिस काम करते हैं हम आदो अमने कोई विकास देखना तो जो हम देखेंगे वही तो कि इस बार मैं चाहूंगा कि पड़ा लिखा मंतरी जो मुझे लगता है अखिले चाहदा भी है जो मेरे गाल से सब क्यों कि यहां मेरे साथ और भी लोग मुझे जी इन से बात करना चाहूंगी कि यह किसको मुख्य मंतरी का ताजबेना चाहेंगे अख्ले सियादब को एक दम से आप योगी जी को क्यों नहीं और मायवती जी को क्यों नहीं मैयवती भी ठीक है अखलेश यादवी ठीक में और मोदी योगी यह दोनों बेकार है करोना चला दिया बीमारी फैला दिए गरीब लोगों को मारने का सिस्टम बना दिया ऐसे अखिलिस कराइब मैं ऐसा कुछ नहीं था ना माइवतिक कराइब ऐसा कुछ था प्राइम टीवी नियूज्ट प्राइम टीवी नियूज बहुत स्वागत है आपका प्राइम टीवी केस चुनाव यात्रा केस खास कारक्रम प्राइम पब्लिक और सरकार में उत्तर प्रदेश विधान सवत चुनाओं का प्रचार परसा तेज हो गया है और आने वाले समय में चंद दिनों में आचार संगता भी लगने वाली है इसको एक बार फिर योगी आधितनाथ उत्तर प्रदेश की सत्ता पर दोबारा काबिज होंगे या फिर अखले स्यादों की साइकल लखनव की गद्दी तक पहुचेगी हम जानते हैं कि जनता आखिरकार क्या सोचती है और जनता का क्या मूर है हमारे साथ यहां कई लोग है प्रत्नीदियों का रिपोर्ट कार्ड और सूबे की सरकार से लोग कितने संतोष्ट है यह लोगों से ही जानते हैं कि आखिरकार इस बार यूपी की सत्ता पर कौन काबिज होगा और बुंदेल खंड किसको सराखों पर बिठाएगा भीया क्या नाम है आपका तो सेंचन सोर है अच्छा यह पता है और किसकी सरकार यह चेह लाकव की सरकारा जिए योगी जी कहण बहुत काम किया काम क्या क्या पता है किसान पर श्रानने सब लोग पर श्रान है डीजैल पेट्रॉल और कोई नहीं नहीं आधा यह बताइए क्या लगता से बार पाते ही योगी जी ने बड़े काम कि प्रेंका गांधी आई थी अप्रेंका गांधी यहाई विप नड़िक्राइं पीस्कूटी देंगे स्मार्ट फोन देंगे चाच्चा यह नाम है आपका आप आप अचा यह बताईए क्या लगता है इस बार आने काग्रेस को हम नार्च चाहते है कि हमारे प्रदेश में क्या जिल्ली सरकार में हमारा प्रदान मंतरी कांग्रेस का होना चाहिए अच्छा एक बात बताईए यहां महोबा बिधान सभासे कांग्रेस के लिए युवा चेहरा जो संभावत उम्मीद्वार हैं वो आए हैं तो क्या लगता है उनको देखके हैं और इंसाला साला उनको मिल जाएगा कांग्रेस की बड़ी रैली हुई थी आप गए दिप्रेंगा गांधी यह लगता है दे पाएंगी स्कूर्टी और लड़कियों को स्मार्ट है अच्छा याजा जो है मों करें या ना करें सब्सक्राइब हमारे लाइस की लाइस का बि कर दो लिए हम लोग बड़ बाद हो गए हम लोग पैसा रहे तो पर इसाल है क्या लगता है कांग्रेस आई कि हमारी सथार आइगे यह बताई क्या लगता है इस बार यूपी का क्या है माहौल बुंदिल खंड का महुबा का यह बताईए यहाँ भीजेपी बिधायक है कभी आपको आपको पाता है ऐना चॉड़े लेंटा अ कर दो बेन का इसलिए क्ले यह बताईए वे दान ना रहे सब्सक्राइब कि आना चाहिए बंबर यह बताईए क्या पाप्र बबबी आपका है यह बताईए क्या लगता है लगता है इस पार काम की ने काम ने कि रहने के लिए मकान दिये है हर में रातन ले रहे हैं स्लेंडर दिये हैं जो चूले में फूंक के माईलाय परेखान होती है उनको गैस की सुब्दा दिया और पहली की गुल्डा जिर्दी गुल्डा राज खतम हो गया तो सद्दाम भाई के कहना है कि बीजेपी आना चाहिए सहमत है और नहीं कहा कि से लेंडर लोगों के दिये औ और आवाज दिये और कई चीजों से गुल्डा राज खतम हो गया तो सासन बता रहे है बीजेपी सरकार को है और किसी का कहना है बीजेपी आएगी हमारे साथ यह दादा है दादा क्या नाम है आप बसाती है यह बताइए क्या लगता है इस बार मुझे तो समय में आरा आपके चुनाव में जब बूट देने जाएंगे तो क्या मुद्द्ध होंगे राष्टबाद होगा धर्म होगा विकास होगा या जातिवाद होगा क्या होगा विकास कियाया योगी जी ने जमपूट सबकी नजर में आएंगे विलकुर 100% 100% आएंट अच्छा चलिए और इनका कहना है कि योगी जी ने कास किया है और योगी जी आएंगे और भी देखने वाली बात होगी लेकिन कहीं न कहीं यूपी बिधांसवा चुनाओ जो यूपी कहते है की डिल्ली का रास्ता यूपी होके जाता है और इसलिए यही बज़ा है कि यूपी के बिधानसवा चुनाओं को 2024 का सेमी फाइनल माना जा रहा है जिसको लेकर प्रधान मंत्री मोधी गीतोर से लगे हुए है और लगातार यूपी के दोरे कर रहे हैं तो वहीं विपक्ष में भी अकले स्यादव हो या प्रिंका लेकिन जनता की क्या दावे है यह लगातार प्राइम टीवी के चुनाओं यात्रा की खास कारगरम में हम आपको दिखाते रहेंगे और आखेकार बताएंगे कि क्या है बुंदेल खंड का मूड और क्या है महोबा जिले का मूड हाला कि आपको बता दें कि लोगों में कही कहीं जादतर लोगों में यूपी सरकार जो योगी सरकार है उसके लिए तो लोगों कम संतोस्ट है उससे लेकिन यहां के जो लोकल जन परती दी है उनसे लोग खासे नाराज है और यह बजाई यह है कि 2017 में प्रचंड बहुमत से मोधी के चहरे पर लोगों ने जो बोड़ द के हैं यही बजाई है कि लोगों के मिली जूली परतिक्रिया मिल रही है अब आने वाले चुनाओं की क्या तस्बीर होगी यह देखना दिलचस्प होगा लेकिन हम ऐसे ही ग्राउंड जीरो से आपको दिखाते रहेंगे कि आखिरकार क्या है बुंदेल खंड का मूड और क् गुंदेल खंड की रास्ते लखनओ की गद्डी तक पहुचेगा केमरामेन मनीश के साथ लीपक बाच्पई प्राइम टीवी निउस महुबा तो आपने जाना कि जनता का क्या है चुनावी मूर कुछ लोग तो सरकार के काम से काफी खुश नजर आ रहे हैं तो वही कुछ लोग चाहते हैं परिवर्तन तो आखिर परिवर्तन होगा 2022 में या फिर सत्ता फिर से दोहर आई जाएगी ये वक्त बताएगा लेकिन अभी ज जनता की क्या राय है ये जानने के लिए देखते रहे हैं प्राइम पब्लिक और सरकार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार